अगर आप इंडियन बैंक के कस्टमर हैं या फिर इलाहाबाद बैंक के कस्टमर हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से बताऊंगा कि इंडियन बैंक ने जो एक नया ऐप लॉन्च कर दिया है indSmart, तो indSmart में आप कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे उसका इस्तेमाल करेंगे, वो सारा जानकारी मैं आज के इस वीडियो में आप लोगों से बताने वाला हूँ। इसके पहले भी मैंने वीडियो बनाया था और उसमें बताया था कि जो इंडियन बैंक का ऑफिशियल ऐप था पहले इंडो एसिस, वो बंद होने वाला है, जो कि दोस्तों इस समय वो फाइनली बंद हो चुका है और indSmart चालू हो चुका है। अभी आपका इंडो एसिस नहीं चलेगा और इंड, indSmart ही चलेगा। तो indSmart में आप कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे उसको इस्तेमाल करेंगे, सारा जानकारी इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों आपको प्ले स्टोर ओपन करना है और प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड कर लेना है indSmart app. आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप इसको डाउनलोड कर लेंगे और डाउनलोड करने के बाद इसको आप ओपन करेंगे। ओपन करेंगे तो आपके सामने ये इंटरफेस खुल करके आ जाएगा और यहाँ से आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। रजिस्टर पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको देखने को मिल जाता है I agree का ऑप्शन, तो आप I agree पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ये परमिशन मांग रहा है लोकेशन ऑन करने के लिए, तो आप इसको ओके करेंगे और यहाँ से अपना लोकेशन ऑन कर देंगे। फिर बैक जाएंगे और बैक जाने के बाद आप इसको यहाँ से परमिशन अलाउ कर देंगे। उसके बाद दोबारा से आपको I agree पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन करने का आपको दो ऑप्शन मिलेगा, सी I F number और मोबाइल नंबर। तो हम यहाँ पे मोबाइल नंबर डालते हैं, मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ पे जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है, बैंक अकाउंट में लिंक है, वो मोबाइल नंबर डालेंगे और रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों ये आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, तो इसको आपको दो बार अलाउ कर देना है। अलाउ जैसे ही करेंगे तो आपके सामने ये इंटरफेस आएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर से बैंक में एक एसएमएस भेजा जाएगा। उसके लिए आप सेंड एसएमएस पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन करने के लिए आपके नंबर से बैंक में मैसेज भेजा जाएगा और उसके बाद बैंक के तरफ से आपके नंबर पे छः अंकों का एक ओटीपी आएगा जो ऑटोमेटिक यहाँ पे ले लेता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगा, वो हम यहाँ पे डालेंगे। यहाँ पे दोस्तों ओटीपी डल चुका है। उसके बाद ये इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा ऑथेंटिकेट करने का। यहाँ पे दोस्तों इसको ऑथेंटिकेशन करने का आपको तीन ऑप्शन मिलता है, एक डेबिट कार्ड, एम पिन और ग्रीन पिन। यहीं पे दोस्तों प्रॉब्लम होता है लोगों को, इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे ऑथेंटिकेशन करने का आपको तीन ऑप्शन मिलता है, डेबिट कार्ड, एम पिन और ग्रीन पिन। इसके पहले दोस्तों आधार कार्ड का भी ऑप्शन मिलता था, आधार कार्ड से भी ऑथेंटिकेशन कंप्लीट हो जाता था, लेकिन अभी आधार कार्ड का ऑप्शन हटा दिया गया है और यहाँ पे डेबिट कार्ड, एम पिन और ग्रीन पिन का आपको ऑप्शन मिल रहा है। अगर आप डेबिट कार्ड से अपना ऑथेंटिकेशन कंप्लीट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपने नज़दीकी एटीएम मशीन में जाएंगे और अपने एटीएम कार्ड का पिन सेट कर लेंगे। एटीएम पिन बनाने के बाद ही आप डेबिट कार्ड से अपना ऑथेंटिकेशन कंप्लीट कर पाएंगे।
दूसरा ऑप्शन है एम पिन का। अगर आप इससे पहले इंडो एसिस इस्तेमाल करते थे और उसमें लॉगिन करने के लिए जिस एम पिन का आप इस्तेमाल करते थे वही एम पिन यहाँ पे डाल करके आप एम पिन के माध्यम से भी अपना ऑथेंटिकेशन कंप्लीट कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन आपको मिलता है ग्रीन पिन का। ग्रीन पिन दोस्तों आपको कहाँ से मिलेगा? ग्रीन पिन के लिए आपको जाना है अपने ब्रांच में, अपने बैंक में जाएंगे और वहाँ बैंक में जा करके आपको बताएंगे कि हमें ग्रीन पिन की आवश्यकता है अपने indSmart app को रजिस्ट्रेशन करने के लिए, तो वो आपको मैसेज के द्वारा आपके मोबाइल नंबर पे ग्रीन पिन सेंड कर देंगे और उसके माध्यम से भी आप इसे कंप्लीट कर सकते हैं। तो मैं दोस्तों बैंक से अपना ग्रीन पिन ले लिया है और ग्रीन पिन से मैं आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करके दिखाता हूँ। उसके लिए हम यहाँ ग्रीन पिन पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जो मैसेज में ग्रीन पिन मिला है वो यहाँ पे डालेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने ये इंटरफेस खुल करके आ जाएगा और यहाँ पे आपको एक एम पिन सेट करना है जो आपको याद रहे, तो आप अपने मर्जी से कोई भी एम पिन आप यहाँ पे सेट करेंगे, ऊपर डालेंगे, नीचे दोबारा से कंफर्म करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे आपको अपना एक ट्रांजैक्शन पिन सेट करना है। आप अपने मर्जी से कुछ भी सेट कर सकते हैं, छः अंक को। उसके लिए आप ऊपर डालेंगे ट्रांजैक्शन पिन और उसको दोबारा से नीचे कंफर्म करेंगे। और दोस्तों ध्यान रखना है कि एम पिन से ट्रांजैक्शन पिन आपका बिल्कुल अलग रहना चाहिए। तो यहाँ पे आप ट्रांजैक्शन पिन सेट करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। और कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो हमारा जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि user is registered successfully complete, यानी कि हमारा जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ ओके पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे आपको तीन क्वेश्चन के आंसर करना है। यहाँ से आप कोई भी क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे और उसका आंसर करेंगे। जैसे मैं यहाँ पे ये क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेता हूँ, what is your best friend's name. तो यहाँ पे अपने फ्रेंड का, जैसे मान लीजिए मैं ये क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेता हूँ और अपने फ्रेंड का यहाँ पे नाम टाइप कर देता हूँ। तो आप कोई भी क्वेश्चन सेलेक्ट करिए और उस हिसाब से उसका आंसर लिख दीजिए। तो इस हिसाब से आपको तीनों क्वेश्चन सेलेक्ट करने हैं और उसका आंसर आपको टाइप करना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने तीनों आंसर कर दिए हैं। उसके बाद हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो हमारा जो है आंसर भी यहाँ पे सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ से ओके कर देंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं कि होम पेज आ चुका है। यहाँ से हम लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए लॉगिन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम अपना एम पिन डालेंगे और इसमें लॉगिन हो जाएंगे।
तो एम पिन डाल करके हम यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ से अकाउंट डिटेल्स देख सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट देख सकते हैं, पासबुक देख सकते हैं और भी बहुत कुछ आप यहाँ से कर सकते हैं। आप यहाँ से अपने डेबिट कार्ड को भी मैनेज कर सकते हैं, जैसे कि पिन बनाना, एक्टिवेट करना, डीएक्टिवेट करना। पिन कैसे बनाना है दोस्तों, इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है। उस वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख करके आप इसका पिन भी जनरेट कर पाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।